गुद्ट मॉने श्रेंज, माइन में असकुमार, वेलकम टू माइ यूटूब चैनल लेक्जरनेंशन क्लासिज, आज हम लोग क्लास 11 के लिए चैप्टर लेकर रहा हैं, चैप्टर 6.2, जिसमें हम लोग बात करेंगे लिनियर इनिक्विलेटी की, इससे पहले हमने जो ग्राफिकल सॉलुशन कैसे करेंगे, उसको हम नम्मर लाइन पर कैसे री परजिन करेंगे, सॉलुशन सेट कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले जिन बच्चों ने 6.1 का इंट्रोड़क्शन और एक्साइज का सॉलूशन नहीं देखा है, सबसे पहले वो फर्स्ट पार्ट इन वन वरिएवल की बात करी थी, इसमें हम लोग 2 वरिएवल की बात करेंगे, यह सब चीज हैं जो आपने 1 वरिएवल 2 वरिएवल क्या होती है, मैंने 1 के मैं बता यह था, आज हम लोग थोड़ा सा concept पे चलते हुएatie हम समझेंगे, की Lाइन वरिएवल को हम सॉलूप कैसे इसके बाद उस graph में reason ढूणेंगे कि inequality के वेस पर उसका region किस direction में होगा अपर में होगा या lower में होगा left hand में होगा या right hand में होगा तो इन सभी की चीजों की बारे में बात में हम 6.2 के introduction में करेंगे ठीक है न तो चलिए जड़ा थोड़ा सा ये start करते हैं 6.1 का basic concept इसके बाद 6.2 से link करेंगे जिससे आपको 6.1 भी समझने में easy हो जाएगा 6.2 भी समझने में easy हो जाएगा जिन बच्चों ने 6.1 को थोड़ा भी नहीं attend किया है वीडियो नहीं देखिए उसको थोड़ा सा मैं समझा जयता हूँ ताकि आप उसको वीडियो को देख पाएं तो चलिए द linear equation के बारे आपने 10 पढ़ाओगा one variable तो linear inequality in one variable का means है कि मैं कोशन ले लूँ आपसे कोशन मैं कुछ भी ले सकता हूँ जैसे मैंने लिया three one minus x less than equality two bracket x plus four ठीक है यह linear equation है अब one variable क्यों कि दोनों position पर x present है दोनों position पर x present है तो यह one variable हो गया और linear equation का मेंस क्या है कि x की power one है x की highest power one है इसलिए से linear बोल रहे है inequality का मतलब this sign less than equal to inequality और one variable का means है कि इसमें सिर्फ एक variable x present है इदी मैं आप से पूछू कि इसका solution क्या होगा तो कैसे करोगे 3 की multiply 1 से 3 3 की multiply x से 3x less than equal to 2x plus 8 ठीक है मैं आप से पूछू कि x की value find out करो inequality के basis पर तो आप जब ने 10th class में सीखाता था आप क्या करते थे x को एक तरफ और number को एक तरफ बट यह inequality का sign है तो इसमें हम लोग क्या करते थे rules यूज करते थे जो मैं 6.1 में rule लिखवाय थे तो मैं क्या कर दूँ दूनों side 3x add कर दूँ दूनों side मैं 3x को add कर दूँ तो 2x plus 3x plus 8 यह 3x यह 3x cancel हो गया minus 3x plus 3x 0 हो गया तो यह कितना आगया 3 side आ गया इधर 5x आ गया प्लस 8 आगया ठीक है अब मैं क्या करूँ मैं x की value को find out करना चाहता हूं तो मैं क्या कर दूँ इस 8 को remove करन तो मैं क्या कर दूँ इधर भी 8 सब्टेक्ट कर देता हूं, next line, 5x प्लस 8, माइनस 8, इधर भी 8 सब्टेक्ट कर देता हूं, तो इधर कितना आ जाएगा, 8 से 8 के इंसल तो 5x माइनस 5, अब 5 से डिवाइड कर दूँ, तो माइनस 1 लेस देन x, इसे बोलता है 2, 3, डेस, डेस, बहुंँ सारी हो सकती है न, x की वेल्लू 1 और 1 से ज्यादा, तो इसका मतलब इसका solution set कितना होगा, जो solution set होगा, वो close interval होगा, क्यों, क्योंकि जब भी बताया था कि less than equal to, और greater than equal to होगा, तो उसमें हम लोग close interval बनाएंगे, ठीक है, तो minus 1 to infinity, minus 1 to infinity, ठीक है, minus 1 से लेके infinity तब के सही value, हम क्या बोलेंगे, minus 1 से greater x की value, तो इसे बोलता है, solution set, ठीक है, और यह समझ में आगे आपको, कि जब भी less than equal to होगा, तो हम क्या बनाएंगे, जब भी less than, less than equal to, और greater than equal to होगा, तो हम close interval बनाएंगे, close interval ठीक है, और इस तरह से, जब सिभ less than और greater than होगा, तो open interval बनाएंगे, इस form में, ठीक है, तो यह तो हो गया, इसका solution set, इसका मैं ग्राफिकल solution करूँ, इसे number line पर represent करूँ, तो कि आपका one variable equation है, यह सब चीजे मैंने आपको first chapter समझाया था, इसका जो first video बनाएंगे थी, तो मैं इसे number line, इसे number line पर represent करेंगे, क्यों, तो कि x की value है, और x की value हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ number line पर represent कर सकते हैं, तो यह number line है, इसमें यह 0 में, center में 0 है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dash, dash, ठीक है, minus 1, minus 2, minus 3, तो इसमें कहा गया है, कि minus 1 to infinity, minus 1 to infinity, तो यह सभी जितने भी इस position पर numbers आएंगे, minus 1 से इस side में, जितने भी numbers होंगे, वो सभी x की values होंगी, बट हमने x पर यह dot हो, जो minus 1 पर हमने dark dot किया, इसका मतलब, minus 1 को भी count कर रहे है, minus 1 को भी count कर रहे है, क्यों, जब भी less than equal to और greater than equal to होता है, तो जिस point की बात करें, वो point को भी count करेंगे, बट ऐसा कोई sign होगा, तो उस point को हम count नहीं करते हैं, बट यहाँ पर जो minus 1 इसे count करेंगे, वो x की value है, और उसे ज़्यादा भी x की value होगा, तो इसे हम represent कर दिये number line पर, क्या है यह, इसका मतलब है, एक्स बिलोंग्स टू, minus 1 to infinity, x की जो value बिलोंग करेंगी, वो minus 1 to infinity, इन सम्वें जितने भी points आएंगे, वो सभी, क्योंकि x बिलोंग्स कर रहा था, real numbers, और real numbers तो बहुत सारे होते हैं, इन दोनों numbers के बीच में बहुत सारे real numbers होते हैं, यह 6.1 हमने हमने पढ़ा था, जिसमें हमने x की value को, solution set और हम लोग graphical solution on number line पर देखा था, अब हम बात करेंगे, linear inequality in two variable, हमें 6.2 की बात करनी है, 6.2 introduction की, यह 6.1 में हमने इतना सिखा था, हमें बात करनी है, linear inequality in two variable, ठीक है, इसकी बात करनी है हमें, तो जिन्होंने नहीं देखा है 6.1, वो जरूर देख ले, क्योंकि बहुत जादा उसे हमें help मिलेगी, तो आपको पता है, linear equations क्या होती हैं, जिसकी power 1, 6, 16, कुछ ऐसा equation है, तो जिरूर देखो, x और y, इसकी power 1 है, तो linear, inequality का sign है, इसलिए inequality बोलते हैं, 2 variable, x और y, इसलिए 2 variable, तो linear equation है, 2 variable, ठीक है, तो इस चीज़ को समझने से पहले, linear inequality in 2 variable को हम solve कैसे करेंगे, कुछ ऐसा होता है, example, यह तो example था इसका, मैं इससे पहले एक बात करूँगा, concept of half plane, हमें सबसे पहले इसके बारें पता होना चीए, half plane के बारें में, ठीक है, concept of half plane, जब मुझे इस concept of half plane के बारें बता होगा, half plane क्या होते हैं, उनके बारें पता होगा, तो मैं इसको represent कर पाऊँगा, उस plane में, plane का मतलब समझते हैं नो, one dimension, two dimension, three dimension, ठीक है न, जब देखें, हम बात कर रहें, concept of half plane, कैसे, आपको यह तो पता होगा, center में origin होता है, जिसे हम zero, से represent करते हैं, यह x axis है positive, यह minus x axis है, यह y axis है positive, यह minus y axis है, इसके बारे मैं आपको जानते ही हैं, यह x, तो यह x dash, यह y तो यह y dash, center में zero, ठीक हो, अब देखें जड़ा, हम बात करें, इस side वाले, y axis से, इस side वाले, जो यह plane दिखाई दे रहा, ठीक, y x के इस side, हमाया right side, है, तो इसे हम बोलते हैं, right है, right half plane, right half plane, ठीक है, इस side वाले को बोलते हैं, left half plane, ठीक है, y axis के left side वाले plane को, हम left half plane बोलते हैं, और इस side वाले को, right half plane बोलते हैं, इस तरीक से, मैंने कहा, इस ग्राफ को, जो यह plane है, X axis और Y axis जो बनाई गई है इसको मैं दो iki स्वाइड कर दू कि किसी लाइन दुआरा ठीकिना तो यह स्टेट लाइन है इस्ट्रेट लाइन दुआरा मैं इस plane को दो हिसपो में क्या कर दो हाफ फदिवाइड कर दू पर हिस्षा में एकां तो जो लाएन है स्टेट लाइन ठीक है अब ये उपर का हिस्षा होगा इस स्टेट लाइन के अपलर हिस्षा जो ईजसे हम बोलेंगे अपलाinyl प्लेन अ गमरें प्रह प्लेन प्यूए और स्टेट बुलेंगे और हाफ प्लेटंड में हिमें बात करनी है बच्चे कहेंगे कि चरो ठीक आपने यह वाली छाइट कि कि आपने यह एककसे को यह क्या कर रहा था तो एसबिगार कर घृ मैं हमने को कैसे बात कर डिया कि यह स्टिय लाने आपको पता है कि जब linear equations होती हैं तो linear equation का जो graph होता है always straight line draw करता है ठीक है तो यह भी linear equation है और मैंने one variable के बाद कर जो ग्राफ होगा plane में वो हमेशा straight line draw करेगा हो सकता इस तरीके से हो यह line इस तरीके से भी बहुत हो सकती थी तो यह लाइन इस सापर हो जाए और नीचे बाला लोगर हो जाए ठीक न तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है इस वाले लाइन को आप इधर से ही बना सकते हो बस आपको ध्यान रखना है कि ऑल्वेज स्ट्रेट लाइन ही ड्रो करता है लीनियर इनिक्विलिटी लीनियर क्या करती है अब इस कॉंसेप्ट के बाद कि हमें जलीशन आफ लीनियर इनिक्विलिटी इन टू वडियेवर अन टू डामेंशन प्लेंट थीक है तू डामेंशन प्लेंट थीक है ना हमें क्या करना है है लीनियर इनिक्विलेडी को टू डामेंशन नोल में रिपरेंट करना है तो कैसे टू डामेंशन क्या होती है डिच सबूर्भाई सूणा तो टू डामेंशन के्वित है पर इसमें जैडबोता तो तो रिडर्क मरते हैं वन दैमेंटिमियन मतलब टोसे हम लोग वन वेसिए को नमबर लैन पे करते हैं उसे क्या दूटंब करते हैं तो वेरिय व्यों मौलूग टूडामेंशयना में पर Ihrज्य करेंगे ओ थ्री वरेय व्यृजण तो हम लोग three dimensional means x y z axis में ठीक तो हमें z axis की बात नहीं करनी है हमें सिर्फ two dimensional की ही बात करनी है जिसमें x axis और y axis present होगा मतब दो variable present होगे अब हमें सबसे पहले एक equation लेनी है जैसे हमने यह equation लिया था इसी equation की बात कर लेते हैं जैसे example के लिए आपने यह सब चीज़ सीखा हुआ है बस थोड़ा सा basic चल रहे हैं लोग 4y less than equal to 16 ठीए इसको आपको solve करना है और graph represent करना है तो 10th class में आपने किसी भी equations का इसी भी two variable equations का आपने graph बनाना सीखा था कैसे x की value let करते थे और y की value आती थी x की value let करते थे तो y की value आती और y की value को हम लोग हम लोग उस plane में क्या करते थे denote करके एक straight line draw करते तो यहां भी हम वही करेंगे सबसे पहले जब यह less than equality का sign है तो आप अपने मन में सो समझ लें कि यह equal equality का sign है ठीक न यह अभी कहाल inequality का sign है आपको इसे equality में change कर देना है तो step first क्या है आपका solve करने के लिए इस equation को सबसे पहले आप equality में कर दे इन equality को equality में change कर दे इस इकॉस्टू 16 ठीक पहला step अब इसको solve करना है इसके बाद इसके points निकालना है कैसे लेट किया मैंने कि x is equals to zero x zero then y कितना two into zero plus four y is equals to 16 तो यह zero four से डिवाइड हो जाएगा तो y is equals to four ठीक है एक जिरो दिन y फॉर इस तरह से लेट कर रहे हैं x is equals to two तो y कितना होगा two into two plus four y is equals to 16 460 जाके कितना हो जाएगा 12 और डिवाइड हो जाएगा तो three आ गया है जब x2 होगा तो y कितना होगा three होगा इस तरह से एक और लेट कर लेते हैं x is equals to three तो two into three six और six उदे जाके 10 हो जाएगा तो four y is equals to ten then y is equals to ten upon four it means four to eight or four five to twenty twice equals to two point five जब x की वेलू three तो य की वेलू कितनी two point five ओके इतना तो सम्झ में आ गया होगा आपको यह बस्पन से आप कर रहे हैं 10th क्लास में बहुत बार सीखा होगा बहुत सारे इतों थे लिए पेल से स्रPS एक its की वेल्ल कुछ भी लेक बिलेंकरेंगे और वाजीटे कुछ भी आती है ठीक ना बबी इन सब भी अभी स्फ को उन्होंने लेकिया उसे हम इस द ब्रैकेट में रिपर जरेंगे इसके बाद ऑस आ उससे का है करेंगे पॉइंट को डि रिउ सब्सक्राइब चलिए देखे जड़ा, step first हमने जब solve कर लिया, इन सभी को, किसी भी linear inequality को, यह क्या है, linear inequality है, ठीक है, यह linear inequality है, इसे हमने change कर दिया, linear equality में, inequality को equality में change कर दिया, उसे हमने solve किया, ठीक है न, उसे हमने solve किया, इसके बाद, इसके जो points आये हैं, उसे हम step 2 बनाएंगे, X और Y के points, ठीक है, हमने 3 points लेट किया था, जब X की value 0, then Y की value 4, X की value then 2, Y की value 3, X की value 3, then Y की value 2.5, ठीक है, यह step number 2 है, step 2 से आप क्या करेंगे, एक graph denote करेंगे, graph, ठीक है, आपको पता है, इसके points को इसमें denote करना, 10th में आपने सिखा था, यह सब चीजें, यहां तक तो आपको 10th वाले basic करना है, बस इसके बाद, थोड़ा सा concept होगा, देखें ज़रा, X की value 0, तो Y की value 4, X की value 0 कहां पहोता है, Y axis पे, Y axis पे हर एक position पे X की value 0 होती है, तो Y की value 4 कहां होगा, यहां पर कहीं, तो पहले तो number denote कर ले, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, इसकी बेखें, तो N 4 कहा पहले हैं, चैक है, ओलंख करना है, X की value 0, Y axis पे और Y की value 4 वहीं present है, इसके बाद X की value 2 और Y की value 3, X की value 2 और Y की value 3 यहां पर, चिक है, X की value 3 और Y की value 2.5, इसको यहां पर मिला दे इंगे, अब इन तीनों पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन डू होगा, इन तीनों पॉइंट को टच करते हो, हमने एक स्ट्रेट लाइन डू कर लिए, यह आपको आता है, नहीं भी आता होगा, तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसे क्या किये, इन सभी पॉइंट को इसमें डिनोट किये X की वेलु 0 Y की वेलु 4 यहां पर X की वेलु 2 और Y की वेलु 3 X की वेलु 2 और Y की वेलु 3 हम इसा X से मूफ करते हैं X की वेलु 2 है positive यहां से ठिर Y की वेलु 3 तक मूफ करना है तो two से गए straight और इसका बाद three तक क्या होगा band होगा इसके बाद X की value 3 यहां से move करते हो जाएंगे Y की value 2.5 2.5 कितना कहां होगा 2 और 3 की बीच में 2.5 होगा तो इधर की तरह बैंट इससे जो point आया corner point उन सभी points को मिलाते हुए एक straight line रो हुआ यह क्या है? Straight line मैंने आपसे कहा था कि linear inequality से जो equations create हुई है linear equations उससे एक straight line ही बनेगा हमेशा आप ध्यान रखना कि एक straight line ही बनेगा हो सकता है इस direction में हो या होसता है इस direction में अब इसके बाद हमारा काम है step number 3 step 3 अब आपको यह देखना है कि जो हमारा linear inequality था वो slack inequality था या strict inequality था ठीक है ना तो आप सबसे पहले यह देखें कि जो हमारा linear inequality है 2x plus 4y less than equals to 16 यह less than equality है less than equal है ना तो less than equal to come क्या बहुत है slack inequality है तो यह क्या है slack inequality है slack inequality अब यह बच्चे समझेंगा नहीं कि सर slack inequality क्या होता है और strict inequality क्या होता है तो जड़ा देख लें जब इस form में कोई equations होगी less than और greater than मैं तो उसे हम बोलेंगे strict inequality ौर जब इस form में less than equal to better than ... गालीतू होगी तो उसे हम slack inequality बलेंगे ही कि हुआ है था shouldn आ पक्र टो यहां पक्रते हैं तो सबसे पहले हम पहचान करेंगे कि भाँ Parents slack inequality है या strict inequality है तो यह हमारा slack inequality बना छीक है slack inequality में जो यह graph बनाया जाएगा तो यह क्या है बिल्कुल straight plane graph है तो जो slack inequality में जो graph बनेगा वो straight plane straight plane straight line draw की जाएगी छीक है ना जो line draw की जाएगी वो plane प्लेων स्ट्रेथ लाइन हो Gisl lotta क्या ए फमने किह ये लैंन प्लेन बी है लिलबूलिक श्रेटमी वो पर इसकी क्या बात वह है यह यह प्लेण फिजर लापर है बाटेहरा है इस्ट्रेटम। मैं बात करने है tut छी किन प्लेण स्ट्रेटम interactions बोल तो यह जो प्लेन स्ट्रेट लाइन है उसको दोग टेंधल के लिए बनाते हैं और ईसा जब टॉ करेंगा मतलब जब हमारा स्ट्रिक्ट होगा इनेक विलिटि और यहाँ पर जब है स्लैक इनेकविलिटी यह भी आप नोट कर लें याद रहा है जब जब लाइन को एसे बीलों करेंगे बिल्कुट कर रखाना डार्क में अजब लाइन को इनेकविलिटि हो करके दो नौट करमा ठीक न तो यह बहुत ज़्यादा इंपोर कि नम्र फ्रीन में हमने यह पहले पता किया कि एक्विलीटी कौँसी है और उसकी लाइन कैसे होगी तो ये लाइन हमारा कितना है ये इसलिए हम लोग इसको बिल्कुल प्लेन श्टेट लाइन की फर्म में ड्रो कर रहें इसके बाद स्टेप नमबर फॉर हम चेक करेंगे हम चेक करेंगे हम चेक करेंगे हम चेक करेंगे रीजन को, check of reason of this inequality, हम क्या करेंगे, इस inequality से कौन सा reason denote होगा, इस inequality को जो हमें दिया वाई inequality, उससे कौन सा reason, मतलब क्यों से reason में यह inequality क्या अगरे, follow करेंगा, तो जारा पहले हमने inequality लिया, 2x plus 4y less than equal to 16, यह हमारे inequality थी, यहां पर हम check करेंगे, इसमें, तो check कैसे करेंगे, इस line के, इस side में और इस side में, तो इसे हम क्या बोलेंगे, अपर, और इसे क्या बोलेंगे, lower, ठीक, समझ में आता है न, बताया था, upper or lower, तो इस straight line के, upper में जिस्तने भी points हैं, और lower में जितने points हैं, उन सभी points को इसमें, रखकर, x और y की position पर, उन points को रखकर देखना है, क्या यह जो less than equal to, से satisfy करेगा या नहीं करेगा, बच्चे कहेंगा, sir, इसे गहसे कर सकते हैं, मैंने कहा, यहां पर कोई भी points ले लो, यहां पर ले लो, यहां पर ले लो, कहीं भी ले लो, lower में, कहीं पर point ले लो, मैंने कहा, कि मैं one one ले लू, one and one, x की value one, y की value one, तो मैंने let किया, one and one, ठीक है न, इसमें check करने के लिए, lower half plane, ठीक है, हमने यह point लिया lower half plane से, तो रखके देखते हैं, जरा, two into one plus four into one less than equal to sixteen, two plus four less than equal to sixteen, तो six less than equal to sixteen, ठीक है, four plus two, कितना होगे, six, अब देखो जरा, six क्या sixteen से less than होता है, बिल्कुल, true है यह, six जो है, वो less than है, किसके, six के, जो six है, वो sixteen से less than है, तो यह situation क्या है, true है, हम कोई और point ले लेते हैं, lower का ही, हमने लिया two and three, two and three की जगा, two and three ले ले लेते हैं, ठीक है, lower half का, two and three, two and three तो पहले से present था, हमने two and three ले लेना, two and three तो पहले से present है, मैं two or one ले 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 लेता हूं, ठीक, two or one, यह, two or one, ठीक है न, lower half, इसके बाद इसमें रख के देखते हैं, आठ जो होता है, वो सोलो से हमेशा कम होता है, तो यह भी true है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि lower half के जितने भी points में लूँगा, इस inequality में put करूँगा, action y की position पे, तो यदि true होगा, यदि true होगा, तो मेरा reason इस side वाला होगा, इस side वाले reason सभी इसको follow करेंगे, बट यदि false हो जाता, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि इस upper plane में जितने भी points होगे, वो उसे follow करेंगे, means कि मैं इस side की बात कर रहा हूँ, इसके मैंने सारे point लिया, इस position के, तो यदि true होगा, तो इसका मतलब मेर reason इस direction में, मेरा reason इस direction में होगा, इसको ऐसे बनाते हैं, ठीक है, यह reason होगे, बट इदि false होता था, इसका मतलब में, इस reason को उस direction बना लेता, तो मैं इतने सारी चीखे को check नहीं करूँगा, मैंने आपको सिखाने के लिए बताया है, कि हम लोग lower के जितने भी points लेंगे, उन सब के लिए satisfy है, बस आप सिर्फ एक point लेया करो, क्या, center का, जिसे हम origin कहते हैं, आप सिर्फ एक ही check किया करो, check on origin, origin point, ठीक न, zero and zero, origin point कितना होता, origin, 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 origin point, ठीक न, origin point, तो zero and zero ले लिया हमने, ठीक है, और origin में zero and zero put करेंगे, तो यहां देखते हैं, जरा, two into zero plus four into zero less than equals to 16, जरा देखें, zero less than equals to 16, तो zero हमें सा 16 से क्या होता है, less than होता है, तो यह true है, क्या है यह, true, जब true है, तो इसका means यह हुआ, कि हमारा reason इसी direction में होगा, क्यों, क्योंकि हमने zero and zero lower position से लिया है, जिस पोजिशन में है, और true है, तो इसका मतलब मेरा सारा reason इसी direction में होगा, यह true नहीं होता, तो मैं इस direction की बात करता है, ठीक है, क्योंकि हमारा पता है, क्योंकि हमारा पता है, जो zero and zero लिया है, वो लूवर पोजिशन पर है, लूवर प्लेन का जब lower position का point हमने लिया है उसके लिए true है तो इसका मतलब मारा reason भी उसी direction में होगा और reason की direction में ठीक है नो तो चलिए यहां तक note कर लिजिए कुछ question हम इस base पर attend करेंगे जिससे और अच्छे से आपको यह समझ में आ जाएगा ठीक है वैसे तो हमें 6.3 में भी यही सीखना है बनाने को से बहुत सारी lines होंगी बहुत सारी lines कमें सी हुआ कि बहुत सारे inequalities गिवन होंगी दो तीन चार तो उनको एक ही graph में बनाएंगे इसके बाद reason डूनेंगे तो सबसे पहले हमने 6.2 कर रहे हैं तो 6.2 के लिए हमें यह सब पहले से आना चाहिए तो इसे note कर लो फिर में graph करता हूं फिर कुछ question ले लता हूं एक्साइज के इसके बाद और अच्छे समझ में आ जाएगा चली देखते हैं जरा हमें दे रखा है 6.2 के एक एक साइज में solve the following inequality graphically in two dimensional plane means क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ है उन्हें graphically represent करना है two dimensional plane में अभी जो मैंने आपको सिखाया था वो ठीक है तो एक question ले लेते हैं इसका मैंने question लिया है x plus y less than 5 ठीक है और एक question ले लेता हूं य लेता हूं introduction के लिए फिर तो exercise में आप खुद question कर पाएंगे इसके जब मैं आपको questions कर आता हूं introduction के तो introduction जरूर देखा करो च्योंकि introduction आपको आता है तो exercise में कोई दिक्कत नहीं होगी तेरा देखें हमें इसको solve करना है सबसे पहले आप क्या करेंगे इसको step first से solve करेंगे step है first में मैं आपको क्या सिखाया कि इस equation को जो यह linear inequality है इसको linear equation में change करो यह क्या है linear inequality है यह और इसको हमने change कर दिया linear equations में ठीक है न हमने इसे linear equation में change कर दिया अब इस linear equations की help से आपको graph इसमें कैसे मैं एक पहले bracket बनाऊंगा रेक्टेंगुलर एक्स और वाई के लिए जिसमें हम action y की points को क्या करेंगे पूट करेंगे जड़ा देखते हैं कैसे इदी x की position पे 1 तो y की value कितनी होगी उदर जाके यह 4 हो जाएगा ठीक है इदी x की position पे 1 रख देंगे तो उदर जाके क्या हो जाएगा 5 में से इदी x की position पे मैं 1 रखा था ना भी x की position पे 0 तो y की value 5 x की position पे 2 then y की value 3 चीक है जो ही value पुट करते हैं उसाइड जाके minus कर लेते हैं ठीक ना तो x दो जाके minus जाएगा तो दो जाके 5 minus 0 5 x की value 1 तो जाके minus 5 minus 1 4 ठीक है तो x की value 2 दे जाके ठीक अब इन सब्सक्राइब points को इसे put कर दें यह x axis है और यह y axis है यह minus y axis है और यह plus minus y axis है ठीक तो सबसे बड़ा point है 5 तो 5 point तक 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 minus 1 minus 2 minus 3 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 ठीक है हमने किया कि इसमें सबसे बड़ा point है 5 सबसे बड़े point 5 है इसका मतलब यह है कि हमने इसमें 5 point तक denote कर लिया 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 minus 1 2 3 4 5 ठीक है जितनी बड़ी value इसमें present होती होतनी points हमें उसमें होने चाहिए ठीक है 1 and 4 x की value 1 और y की value उपर 4 है यहां से move करते हो जाएंगे y तक तो यह point आ गया 1 and 4 ठीक है x की value 0 y की value 5 x की value 0 y की value 5 x की value 2 यहां पर है और y की value 3 ऊपर के साइड में है यहां पर तो इन points को मिलाते हुए एक straight line draw करो इन तीनों points से मिलाते हुए हमने एक straight line draw किया straight line ठीक है अब यह straight line dotted होगी या क्या होगी plain straight line तो सबसे step number 2 step number 2 क्या हमारा x plus y less than or less than only 5 यह हमारी कौन सीक्यूलिटी है strict inequality है और strict inequality में हम लोग क्या बनाते हैं dotted line ठीक ना dotted मतलब यहां पर सिर्फ यह dotted होना चाहिए ऐसे जो हमने line draw किया है वो dotted है दिख रहा dotted मैंने तो फटाक से मिटा के dotted बना दिया पर आप लोग एक बार ड्रोग कर लोग तो सबसे पहले आप step number 2 को देख लें कि कौन सी line बनेगी straight बिल्कुस बनेगी plain straight या dotted तो यह हमने dotted बनाया है क्योंकि यह जो है strict inequality strict का मतलब क्या होता है less than equality का sign होगा तो वो strict inequality होगा पताए था ना और less than equality है इस form में होगा तो बिल्कुस सीधी line बनेगी और ऐसे होगा जिसका मतलब dotted बनेगी ठीक ना तो step 2 हमने चेक कर ले अब आता है step number 3 step 3 में हमें यह पता करना है कि oursun upper मेंD levon होगा यह यह हिस्से एक वी हिस्सा क्या है lower हाफ plane बोलते हैं इसे lower हाफ plane और यह अपर हाफ plane ठीक ना है तो अ तो lower half plane और अपर हाफ plane में कौन सा है रिजन होगा यह चिक करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते थे x plus y less than 5 है न तो इसमें 0 and 0 put कर दो 0 and 0 put in this inequality बस 0 and 0 put कर दो 0 less than 5 क्या यह true है हाँ बेलकुल क्योंकि 0 5 से less than ही होता है 0 जह है वो 5 से less than होता है तो true आ गया इसका means कि हमारा reason इस direction में होगा कि जुकि 00 क्या है हमारा इस direction में तो इस line के lower में 0 and 0 present है और वो true है इसका मतलब हमारा reason इस direction में होगा तो यह तो हो गया अब यहां आप देखते हैं चला एक को संदे रखाया आपको टू एस प्लस वाई ग्रेट देन इकोल टू 60 कि न तो हमसे पहले क्या करते हैं यह हमारा linear inequality है linear inequality सबसे पहले फिर समय चेंज करना होता है स्टैफ फॉस्ट में इक्वेलिटी में linear equality means equations inequality का मतलब होता है हम लोगों less than greater than और equations हो या inequality equality बोल दो equality और equations का मतलब एक होता है यहां equation लिख दो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है एक्वेशन बोल दें या equality बोल दें दोनों का मतलब एक ही है तो इसको solve करना है सबसे पर हम क्या करते है एक bracket बनाते हैं उसमें x and y की value find out करते है x and y की value ठीक है न इसके बाद हम उसे एक graph में present करते है ठीक है यह x axis यह y axis यह y यह y dash यह y origin है 0 चलिए यह x की value यह 0 put कर दूँ तो y की value 6 x की value 0 0 into 2 0 तो उससाट जाके 6 में 0 minus होगा तो 6 ही आएगा यही मैं x की position पर 1 तो 2 1 तो 2 उससाट जाके minus जाएगा 6 में से 2 जाएगा 4 अब यहां पर मैं 2 put कर दूँ तो x की value कितनी हो तो इसका सबसे बड़ा number कितना है 6 है तो इसको 6 point में cut कर दें 1 2 3 4 5 और 6 ठीक है 1 2 3 4 5 और 6 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 ठीक है अब x की value 0 y axis पर कही न कहीं होगा और y की value 6 यहां पर है तो यहीं पर होगा x की value 0 और y की value 6 then x की value 1 यहां पर है y की value 4 उपर के side में तो यहां से move करते हो जाएंगे y 4 तक point आ गया x की value 2 और y की value 2 x की value 2 और y की value 2 यह रहा इन तीनों point को touch करते हुए एक line draw करें तो यह straight line है दिखाई ज़रा है विल्कुल हम इसा straight line ही बनेगी इसमें confusion की बात ही नहीं straight line बस आप हमें step number 2 में चलना है step 2 में हमारा जोई questions है यह क्या है linear यह क्या है slack inequality है linear है slack inequality है हमने चेक किया कि यह क्या है slack inequality और slack inequality में हमारा जो line draw होती है वह plain straight line होती है हमने plain straight line draw कर रखिए step number 3 में क्या करना होता है step number 3 में reason ढूणना है तो reason कैसे ढूणते है two x plus y greater than six greater than equal to six इसमें यह plane दिखाई दे रहा है यह upper है upper half plane और यह है lower half plane ठीक है तो lower half plane का एक point ले लिए हमने zero and zero origin का इसमें put कर रहे है जिरो and zero put in this inequality हम ऐसा zero and zero put करेंगे ठीक है true होगा तो इस direction में false होगा तो इस direction में ठीक है x की position पी जिरो y की position पी जिरो देखो जरा क्या यह true है 0 कभी six से बढ़ा होसकता है तो यह false है तो इसका मतलब मेरा जो reason होगा वो इस direction में होगा अब बिलकुल आपको समझ में आ गया होगा false और true का मतलब ठीक है पॉइंट को क्या किया पुट किया तो जो satisfy किया जो point जिस आपर या लोवर हाफ के जो points उसमें satisfy करेंगे वह हमारा reason होगा ठीक है तो यह तो हमारा हो गया 6.2 का introduction इसमें आपने दोनों ग्राफ बनाना सीख लिए अपर हाफ और लोवर हाफ के भी ग्राफ बनाना सीख लिए उमीद है कि आपको बिलकुल अच्छे समय में आ गया होगा 6.3 में भी सेम हमें यही सब सीखना है तो next video हम लोग 6.3 के लिए ग्राफ बनाना सीखेंगे सबसे पहले आपको यह ग्राफ बनाने आने चाहिए 6 इसकी help से आपने यह बनाया इसके बाद आपको चेक करना है कि यह inequality कौन सी है streak inequality है या slack inequality है कि जब horizon means 00 को put करेंगे तो वो true होगा या false होगा यह त्री लिस्टाफ आप follow कर दें paper में सबसे ज़्यादा marks आपको मिलेंगे ठीक है paper महरबार आते हैं तो paper बहुत ज़्यादा easy question है यह बहुत ज़्यादा easy chapter तो ज़्यादा marks मिल जाते हैं और यह question छोड़ने का कोई मतलब भी नहीं बनता कि ऐसे question जो easy है वो छोड़ दें आप लो ठीक है तो चलिए तो not down कर लिजी वीडियो को post करके वीडियो पसंद आती है तो like करें share करें और चैनल को जाद जाद सब्सक्राइब करें और अपने के लिए बस इतना ही थैंक यू बाई बाई